हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ease my investment में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम ARCHEAN CHEMICAL की लिस्टिंग के बारे में बात करेंगे जो कल मंडे को लिस्ट होने जा रहा है। फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने जो है मेदांता के लिस्टिंग की बात की थी कि कम रेस्पॉन्स के बाद भी कंपनी के फंडामेंटल अच्छे हैं और आप देखिए लिस्टिंग पर एक अच्छा गेन वहाँ देखने को मिला है। इवन जो है आईपीओ के बाद भी जो है आपको शेयर में बाइंग देखने को मिली, फंड्स की तरफ से इंटरेस्ट देखने को मिला और एक अच्छा रिटर्न वहाँ इन्वेस्टर को मिला है। फ्रेंड्स, आज हम ARCHEAN CHEMICAL की बात करेंगे कि लिस्टिंग कहाँ पर हो सकती है और उसके अलावा कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, लिस्टिंग पर स्ट्रैटेजी के साथ साथ लॉन्ग टर्म के लिए शेयर कैसा है और क्या लिस्टिंग पर भी कोई बाइंग की अपॉर्चुनिटी यहाँ बन रही है क्या। फ्रेंड्स, ARCHEAN CHEMICAL कल 21 तारीख को लिस्ट होने वाला है। हाल फिलहाल के आईपीओ में one of the most subscribed IPO ये था, 10 गुना रिटेल में सब्सक्राइब हुआ था, ओवरऑल 32 गुना सब्सक्राइब हुआ था और ग्रे मार्केट यहाँ पर एक बहुत स्ट्रांग लिस्टिंग का इंडिकेशन दे रहा है। तो लिस्टिंग पर अब क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए इस बारे में बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप कंपनी की पहले प्रोफाइल को समझ लीजिए। स्पेशलिटी केमिकल जो है पिछले कुछ समय का हॉट सेक्टर बना हुआ है। कुछ रीजंस हैं इस सेक्टर में। एक तो ग्रोथ मोमेंटम बहुत ज़बरदस्त है और उसके अलावा अच्छे मार्जिन्स काफ़ी कंपनी एंजॉय कर रही हैं। अगर हम clean science, Deepak nitrite, Neogen chemical, Aarti industries देखें तो multi bagger returns in stock ने पिछले कुछ समय में दिए हैं और ये कंपनी स्पेशलिटी केमिकल की जो है एक लीडिंग प्लेयर है। Industrial salt, sulphate, potash, bromine जो है इसका मेजर, मेजर प्रोडक्ट है जिसको ये कई कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करती है। चाइना से भी काफ़ी बड़ा रेवेन्यू आता है। स्पेशलिटी केमिकल जो ये कंपनी बनाती है उसकी जो एप्लीकेशन है वो यूज़ कहाँ पे होती है, pharma, agri chemical, water treatment और इसके अलावा ऑयल एंड गैस और एनर्जी स्टोरेज बैटरीज में। आप इन सेक्टर्स में देख लीजिए इटसेल्फ जो फार्मा, एग्रोकेमिकल, वाटर ट्रीटमेंट जैसे सेक्टर और स्टोरेज बैटरीज हैं एक काफ़ी इमर्जिंग सेक्टर्स है और यहाँ पर आने वाले टाइम में डिमांड रहेगी। अपने प्रोडक्ट में ये कंपनी जो है लीडर है। ब्रोमीन जो है काफ़ी टॉक्सिक केमिकल है और उसका ट्रांसपोर्टेशन काफ़ी क्रिटिकल है जिसमें इनको मास्टर्स है। इसके अलावा फ्रेंड्स, कंपनी जो है काफ़ी लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन करती है, बहुत अच्छे मार्जिन्स एंजॉय करती है। तो कंपनी की प्रोफाइल बहुत बढ़िया है। एक थोड़ा सा कंसर्न यही है कि कंपनी की इनकम एक्सपोर्ट से काफ़ी आती है, तो ग्लोबल स्लो डाउन की जो बातें चल रही हैं और चाइना से भी कंपनी का काफ़ी बड़ा एक्सपोजर है, तो ये कुछ कंसर्न्स है। अदरवाइज कंपनी की प्रोफाइल बहुत ज़बरदस्त है। 110-120 रुपये का ग्रे मार्केट प्रीमियम इंडिकेट कर रहा है कि लिस्टिंग जो है 407 रुपये के इशू प्राइस के अगेंस्ट 530-540 रुपये के आसपास हो सकती है। 20, 22, 25% का रिटर्न ये स्टॉक लिस्टिंग पर दे सकता है। मेरा मानना है लिस्टिंग पर भी सब्सिक्वेंट बाइंग देखने को मिलेगी और एक अच्छी तेज़ी लिस्टिंग पर भी यहाँ से बन सकती है। फ्रेंड्स, अगर मैं वैल्यूएशन के फ्रंट पे बात करूँ तो एफ वाई ट्वेंटी टू पे कंसोलिडेटेड बेसिस पे ग्यारह सौ बयालीस करोड़ रुपीस की जो है कंपनी ने सेल की थी, उस पर एक सौ अठासी करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने कमाया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है अगर हम एनुअलाइज करें एफ वाई ट्वेंटी थ्री की अर्निंग को तो स्टॉक लगभग लगभग सोलह सत्रह के पी पर आपको मिल रहा है। अपर बैंड पर पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ के आसपास की मार्केट कैपिटल बैठती है। अगर इसको हम आरती इंडस्ट्रीज जैसे कंपनी से कंपेयर करें तो उसके वन फोर्थ साइज़ की ये कंपनी है। इसके listed peer Deepak nitrite, Aarti industries, Neogen chemical साठ सत्तर के पी पे ट्रेड कर रहे हैं। फ्रेंड्स, कोई डायरेक्ट कंपैरिजन नहीं है, ऑब्वियसली कंपैरिजन एक यही कि स्पेशलिटी केमिकल में है सारी कंपनी। इसी सेक्टर की एक कंपनी क्लीन साइंस जो दो साल पहले लिस्ट हुई थी वो भी पचास से ऊपर के पी पे ट्रेड कर रही है, तो उसके सामने ये काफ़ी सस्ता लगता है। बीस तीस परसेंट प्रीमियम पे भी अगर लिस्ट होता है तो आप मान के चलिए बीस बाईस के पी के फॉरवर्ड अर्निंग पे कंपनी आपको मिल रही है। कंपनी एक अच्छा खासा मार्जिन जो है फ्रेंड्स एंजॉय करती है। नेट लेवल पर पंद्रह सोलह परसेंट का मार्जिन बहुत ज़बरदस्त है। तो एक ये हाई मार्जिन बिजनेस है। मार्जिन आने वाले टाइम में थोड़ा श्रिंक हो सकते हैं जिस तरह से इनपुट कॉस्ट बढ़ रही है, बट फिर भी इनका बिजनेस में ग्रोथ है, मार्जिन है, तो टॉप लाइन और बॉटम लाइन दोनों आने वाले टाइम में जो है इंक्रीज़ होने का पोटेंशियल रखती हैं। और सबसे बड़ी बात, वैल्यूएशंस काफ़ी सस्ते हैं। मेरा मानना है फ्रेंड्स कि जिनको ये स्टॉक मिला है, अलॉटमेंट मिला है, रिटेल इन्वेस्टर को एक ही लॉट मिला होगा, तो वो इसको बेचने की जल्दी एटलीस्ट लिस्टिंग पे तो ज़रूर, लिस्टिंग पे तो ना करें। फिर भी अगर आपने बेचना ही बेचना है तो पाँच सौ रुपये के आसपास कहीं जा लिस्ट तो बीस रुपये नीचे का स्टॉप लॉस लगा लें। पर मेरा मानना है एटलीस्ट चार से पाँच ट्रेडिंग सेशन वेट करें। छोटी कंपनी है, साढ़े पाँच हज़ार करोड़ की, ऐसी कंपनीज में फंड्स का इंटरेस्ट काफ़ी रहता है, तो वहाँ से एक जो है फॉलो अप बाइंग आ सकती है और स्टॉक में ट्रेडिंग सेशन से लिस्टिंग डे से अगले दिन भी दो तीन ट्रेडिंग सेशन तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो मेरा मानना है फ्रेंड्स कि सब्सिक्वेंट बाइंग आने की वजह से, फॉलो ऑन बाइंग आने की वजह से यहाँ पे लिस्टिंग के बाद भी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो जो बिल्कुल ही लिस्टिंग का इरादा रखते हैं वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ चलें और ये स्टॉक कहीं ना कहीं 550 से लेके 600 के बीच तक भी, 600 तक भी जा सकता है, उसके आसपास आप निकलने की सोच सकते हैं अगर आप बिल्कुल ही एक जो है लिस्टिंग गेन के लिए लगाने वाले इन्वेस्टर हैं। अदरवाइज फ्रेंड्स अगर आप रख सकते हैं तो मेरा मानना है दो तीन चार साल एक लॉट आपके पास पड़ा है, छोड़ दीजिए लेके। स्टॉक काफ़ी बढ़िया है, कंपनी काफ़ी अच्छी है और लॉन्ग टर्म में आपको पैसा बना के देगी। अगर फ्रेश बाइंग के लिए कोई एक पोर्टफोलियो स्टॉक देख रहा है तो 500 से नीचे अगर आपको मिलता है लिस्टिंग पे 460 470, तो आप वहाँ पर जो है ख़रीद के, और अगर और गिरता है एवरेजिंग कर, करके उस स्ट्रेटेजी के साथ अगर एक दो साल या छः महीने नौ महीने भी बने रहते हैं तो वहाँ से भी आपको एक अच्छा रिटर्न यहाँ पे मिल सकता है। कंपनी बढ़िया है, सेक्टर में ग्रोथ है, कुछ कंसर्न्स हैं पर वो इन वैल्यूएशंस में कहीं ना कहीं फैक्टर्ड इन है। मेरा मानना है फ्रेंड्स यहाँ पर ये एक अच्छा पोर्टफोलियो स्टॉक आपको मिला है।
थोड़ा नीचे लिस्ट हो तो आप इसको खरीद सकते हैं और अगर आपको ये मिला है तो आप इसको दो तीन साल होल्ड करिए, बड़ा रिटर्न ये स्टॉक आपको दे सकता है। कंपनी बढ़िया है, प्रमोटर बढ़िया है, प्रोडक्ट पाइपलाइन बहुत बढ़िया है, नीच प्लेयर है और ऐसे स्टॉक्स जनरली जो है आपने देखा भी होगा पहले भी मीडियम टू लॉन्ग टर्म में काफ़ी बड़ा रिटर्न जो है जनरेट करने का पोटेंशियल रखते हैं। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने YouTube channel is my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें।